Hello students, you are the most welcome in the JEE classes Meerut. My name is Govind Saini. Student आज की क्लास हमारी होने जा रही है AKTU mechanical engineering students के लिए, ठीक है। तो हम देखेंगे स्टूडेंट कि हमारा जो फोर्थ सेमेस्टर है उस फोर्थ सेमेस्टर में हमको कौन कौन से सब्जेक्ट पढ़ने हैं, उन सभी सब्जेक्ट के बारे में देखेंगे कि हमारे फोर्थ सेमेस्टर में कौन कौन से सब्जेक्ट हैं, कितने मार्क्स में हमारे पूछे जाते हैं, ठीक है। अगर मैं बात करूं स्टूडेंट हमारे थर्ड सेमेस्टर में, तो थर्ड सेमेस्टर में डिस्कस किया अपने थर्मोडायनेमिक, साथ के साथ fluid mechanics and machines and engineering material के सभी स्टूडेंट हमने क्लासेस जो थी वो हमारे YouTube channel JEE classes Meerut पर अवेलेबल थी, जिसमें स्टूडेंट हमने अपनी सभी सब्जेक्ट के अकॉर्डिंग, मतलब सिलेबस के अकॉर्डिंग हमने सभी क्लासेस को वहां पे कवर किया। साथ के साथ हमने स्टूडेंट वन शॉट क्लास भी हमने आपको चलाई और साथ के साथ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस की तैयारी भी हमने आपको लास्ट सेमेस्टर में कराई थी। तो I hope आप सभी ने अपने एग्जाम अच्छे तरीके से दिए होंगे। तो अब हमारा नया सेमेस्टर जो है वो स्टार्ट होने जा रहा है, वो हमारा है फोर्थ सेमेस्टर, ठीक है। तो सबसे पहले हमारा क्वेश्चन ये होता है कि फोर्थ सेमेस्टर में हमको कौन कौन से क्वेश्चन सब्जेक्ट हमको पढ़ने हैं, कि कौन सा सब्जेक्ट है जो हमारे AKTU से रिलेटेड है, या फिर हम कह सकते हैं कि हमारे, और लास्ट सेमेस्टर में एक कंफ्यूजन भी रहा था कि सर आपका जो सब्जेक्ट है वो किस कोर्स से चल रहा है या फिर हमारा सब्जेक्ट मैच नहीं कर पा रहा है। तो स्टूडेंट हमने लास्ट सेमेस्टर में अपने इफेक्टिव जो हमारा AKTU से सिलेबस था, कह सकते हैं सेशन 2023 और 2024 के अकॉर्डिंग जो भी हमारा अपडेटेड सिलेबस था उसके अकॉर्डिंग हमने अपनी क्लासेस को और चलाया था, ठीक है। जो हमारे कोड थे BME 301, 302 और 303, वो आपके स्टूडेंट सब्जेक्ट के कोड थे, जिसके अकॉर्डिंग हमने सभी सब्जेक्ट का सिलेबस उस कोड के अकॉर्डिंग हमने कराया था, ठीक है। और उसी के अकॉर्डिंग इस फोर्थ सेमेस्टर में हम अपने अपडेटेड सिलेबस के अकॉर्डिंग अपने सभी क्लासेस को स्टूडेंट कराने जा रहे हैं। तो फर्स्ट हम देखेंगे कि हमारा फोर्थ सेमेस्टर में कौन कौन से सब्जेक्ट हमको पढ़ने हैं और किसका कितना वेटेज होता है, उन सब के बारे में देखेंगे, ठीक है स्टूडेंट। तो बढ़ते हैं अपनी क्लास की तरफ। तो अगर मैं यहाँ पे बात करूं कि मैंने एक सर्कुलर यहाँ पे ओपन किया हुआ है जो AKTU से रिलेटेड है, तो यहाँ पे आप लोग देख पा रहे होंगे doctor APJ Abdul Kalam technical university Lucknow, यहाँ पे AKTU का लोगो लोगो आपको यहाँ पे दिख रहा होगा। साथ के साथ यहाँ पे आपको दिख रहा है कि evaluation scheme and syllabus for second year, BTech second year. तो btech 2nd Year जो mechanical इंजीनियरिंग के स्टूडेंट्स हैं उनके लिए यहाँ पे सिलेबस के बारे में मैं आपको डिस्कस करने जा रहा हूं। तो अच्छे से यहाँ पे समझेंगे कि हमको कौन कौन से सब्जेक्ट यहाँ पर स्टूडेंट पढ़ने हैं, ठीक है। इसी के साथ आप लोग यहाँ पे देख पा रहे होंगे कि हमारे जो mechanical इंजीनियरिंग में हमारी ब्रांचेस भी अलग अलग होती हैं, जैसे कि आप लोग देख पा रहे होंगे mechanical इंजीनियरिंग है, ऑटोमोबाइल इंजीनियरिंग है, मैन्युफैक्चरिंग टेक्नोलॉजी है, प्रोडक्शन टेक इंजीनियरिंग है और इंडस्ट्रियल प्रोडक्शन इंजीनियरिंग है, ठीक है। तो क्या होता है कि अलग अलग कॉलेज में हमारे mechanical ब्रांच से भी अलग अलग हमारे वहां पे क्या होती है स्टूडेंट, हमारे ब्रांचेस होती हैं। तो mechanical के अंदर ही हमारे डिफरेंट डिफरेंट टाइप की ब्रांचेस होती हैं जिसके अकॉर्डिंग हमारे सब सब सब्जेक्ट या कह सकते हैं, फिर या फिर हम कह सकते हैं कौन कौन सब्जेक्ट उससे रिलेटेड हमारे होते हैं। तो ये जितने भी हमारे स्टूडेंट इस ब्रांचेस के स्टूडेंट्स हैं, ठीक है, जिनकी या ऑटोमोबाइल इंजीनियरिंग है या फिर मैन्युफैक्चरिंग है या प्रोडक्शन है, उन सभी के लिए कौन कौन से सब्जेक्ट हमको पढ़ने हैं वो यहाँ पे हम डिस्क्राइब करने वाले हैं, ठीक है। इसी के साथ नीचे की तरफ देखेंगे तो यहाँ पे आप लोगों को देख पा रहा होगा कि इफेक्टिव फ्रॉम द सेशन 2023 और 2024। तो यहाँ पे जो मैं आपको सिलेबस बताने जा रहा हूं, जो AKTU का अपडेटेड सिलेबस है जो अफेक्टेड है 2023 और 2024 से रिलेटेड, वही यहाँ पे हम बताने जा रहे हैं, ठीक है स्टूडेंट। ठीक है, तो आगे तरफ बात करेंगे तो जैसे आपने देखा होगा कि अगर मैं बात करूंगा लास्ट सेमेस्टर थर्ड सेमेस्टर के बारे में, जिसमें हमने बताया था थर्मोडायनेमिक, फ्लूइड मैकेनिक्स और मटेरियल इंजीनियरिंग, जिनका कोड थे B M E 301, 302 और 303, जिसके अकॉर्डिंग मैंने वहां पे आपको स्टूडेंट अपना सिलेबस के अकॉर्डिंग वहां पे सभी सब्जेक्ट को हमने कवर किया था, ठीक है। अब हम बात करेंगे यहाँ पर फोर्थ सेमेस्टर के बारे में, जिसमें आपको डिटेल में समझना है कि फोर्थ सेमेस्टर में हमको कौन-कौन से यहाँ पर सब्जेक्ट पढ़ने हैं, ठीक है। तो जैसे कि आप लोग यहाँ पे देख पा रहे होंगे, इधर सीरियल नंबर आपको दिख रहा है कि हमको कितने सीरियल नंबर सब्जेक्ट हैं। इसी के साथ यहाँ पे सब्जेक्ट कोड आपको बताए जा रहे हैं, साथ के साथ यहाँ पे सब्जेक्ट आपको दिए हुए हैं कि फोर्थ सेमेस्टर में कौन-कौन से सब्जेक्ट आपको डिस्कस करने हैं, कौन सा सब्जेक्ट किस टाइप का है, मतलब लेक्चर है या फिर हमारा थ्योरी का है, सॉरी थ्योरी का है या फिर हमारा प्रैक्टिकल है, कौन सा सब्जेक्ट हमारा थ्योरी का है, कौन सा सब्जेक्ट हमारा प्रैक्टिकल का है, वो यहाँ पे स्टूडेंट आपको डिस्क्राइब करके बताएंगे। इसी के साथ साथ आपको यहाँ पे दिख रहा है कि कैटेगरी हमारे सब्जेक्ट की किस तरीके से है, कि कौन सा सब्जेक्ट हमारा कोर ब्रांचेस से रिलेटेड है या कौन सा सब्जेक्ट हमारा कॉमन है, वो सब यहाँ पे स्टूडेंट आपको बताएंगे। साथ के साथ हमारे यहाँ पे पीरियड्स हमको दिए हुए हैं, लेक्चर हमको दिए हुए हैं कि यहाँ पे कि एक वीक में हमारा ये लेक्चर दिए हुए होते हैं वो हमारे क्या होते हैं, एक वीक में हमारे कितने लेक्चर होने वाले हैं उनके बारे में यहाँ पर देखेंगे। साथ के साथ यहाँ पे सेशनल कंपोनेंट हमको यहाँ पे दिए हुए हैं कि सेशनल मार्क्स हमको कितने मिलने वाले हैं कॉलेज से। इसी के साथ यहाँ पे टोटल हमारा सेशनल असेसमेंट यहाँ पे दिया हुआ है। इसी के साथ हमारा एंड सेमेस्टर, मतलब जो आपको एक्सटर्नल एग्जाम आपको देने पड़ते हैं, उस एक्सटर्नल एग्जाम में कितने मार्क्स का आपका स्टूडेंट पेपर आने वाला है और कौन सा पेपर आपका होने वाला है वो यहाँ पे हम स्टूडेंट देखेंगे। और उसी के साथ टोटल मिलाएंगे इंटरनल और एक्सटर्नल को, और यहाँ पे क्रेडिट आपको दिए हुए हैं कि कौन सा सब्जेक्ट हमको कितना क्रेडिट यहाँ पे देता है, उसके बारे में यहाँ पे स्टूडेंट डिस्कस करेंगे, ठीक है। तो मैं बात करूंगा सबसे पहले फर्स्ट सब्जेक्ट के बारे में जो हमारे स्टूडेंट यहाँ पर आता है मैथ का, ठीक है। तो कुछ कॉलेज हमारे यहाँ पे मैथ हमको तीन दिए हुए हैं, जैसे कि मैथ हमारा थर्ड है, फोर्थ है और फिफ्थ है, ठीक है। और जो मैथ होता है वो बीएससी से रिलेटेड हमारे यहाँ पर मैथ होता है, जो स्टूडेंट यहाँ पे सभी ब्रांचेस के लिए कॉमन हमारा ये सब्जेक्ट होता है। तो अलग अलग कॉलेज के अकॉर्डिंग यहाँ पे कोई भी तीनों मैथ में से कोई भी कॉलेज कोई भी मैथ को सिलेक्ट कर सकता है, चाहे वो मैथ थर्ड को सिलेक्ट कर सकता है, फोर्थ को सिलेक्ट कर सकता है या फिफ्थ को सिलेक्ट कर सकता है। इसके अकॉर्डिंग यहाँ पे हमारी क्लासेस स्टूडेंट चलाई जाती हैं। तो साथ के साथ यहाँ पे स्टूडेंट कोड हमको दिए हुए हैं B A S four zero three से रिलेटेड अदर हमारे जो स्टूडेंट यहाँ पे सब्जेक्ट हैं, जैसे कि मैथ फोर्थ है, मैथ फिफ्थ है, उसके अकॉर्डिंग हमारे कोड यहाँ पर अलग अलग दिए होते हैं। तो सबसे पहले आपको यहाँ पे यहाँ पर ये देखना है कि जब अपने कॉलेज में आप क्लासेस स्टार्ट होंगी या मैथ का जो भी स्टूडेंट यहाँ पे क्लास स्टार्ट होने जा रहा है, वो यहाँ पे आपको देखना है कि मैथ हमारा थर्ड है, फोर्थ है, फिफ्थ है, साथ के साथ उसका कोड भी आपको यहाँ पर स्टूडेंट क्या करना है, चेक करना है, ठीक है।
उसी के साथ यहाँ पे देखेंगे तो यहाँ पे हमारा जो सब्जेक्ट वो किस टाइप का यहाँ पर दिया हुआ है, तो यहाँ पे जो सब्जेक्ट आपको दिया हुआ है वो स्टूडेंट यहाँ पर किसका है, थ्योरी का सब्जेक्ट आपको दिया हुआ है, ठीक है, ये आपका थ्योरी का सब्जेक्ट है। इसी के साथ यहाँ पे देखेंगे इसकी कैटेगरी क्या है और लेक्चर के बारे में देखेंगे तो यहाँ पे हमारे लेक्चर कितने, थर्ड लेक्चर हैं। तो तीन लेक्चर का मतलब क्या होता है कि एक वीक में हमारे तीन लेक्चर होने जा रहे हैं। तो बेसिकली आप सब लोग जानते हैं कि हमारे कॉलेज में कि वन वीक में हमारा जो वर्किंग डेज होते हैं फाइव डेज होते हैं, ठीक है। तो एक वीक में हमारे फाइव डेज वर्किंग होते हैं, तो फाइव डेज में हमारे तीन लेक्चर हमारे होने जा रहे हैं जो कि एक एक घंटे या फिर आप कह सकते हैं फिफ्टी फिफ्टी मिनट के हमारे होते हैं, ठीक है। तो एक दिन में तीन लेक्चर हमारे होने जा रहे हैं मैथ के, साथ के साथ यहाँ पे एक लेक्चर आपका होगा ट्यूटोरियल का, जिसमें कि डिस्कस करते हैं अपने क्वेश्चंस के बारे में और वहाँ पे डिस्कस आपको बताते हैं। ट्यूटोरियल आपको पता होगा किस तरीके से वहाँ पे स्टूडेंट डिस्कस करते हैं। प्रैक्टिकल यहाँ पे कोई नहीं होने वाला, मैथ का आपका प्रैक्टिकल नहीं होने वाला। तो यहाँ पे हमने डिस्कस किया कि कि हमारा जो फोर्थ सेमेस्टर में मैथ का जो सब्जेक्ट है वो स्टूडेंट होने वाला है और साथ के साथ हमारे एक वीक में तीन लेक्चर उसके होने वाले हैं और एक हमारा ट्यूटोरियल होने वाला है, वो भी कैसा थ्योरी का सब्जेक्ट है, ठीक है। अगर मैं बात करूं यहाँ पे सेशनल कंपोनेंट के बारे में तो इसमें ट्वेंटी और हमारा थर्टी नंबर की मैं बात करूं तो थर्टी नंबर आपको इंटरनल मार्क्स आपको दिए जा रहे हैं। साथ के साथ यहाँ पे एक्सटर्नल का जो आपका स्टूडेंट एग्जाम होगा, जो एक्सटर्नल एग्जाम होता है उसमें आपका सत्तर नंबर का स्टूडेंट आपका पेपर आने वाला है। कहने का मतलब आपका जो पेपर होगा मैथ का वो सत्तर नंबर का होने वाला है। टोटल मिला के हमारे यहाँ पे बैठ जाते हैं इंटरनल और एक्सटर्नल मिला के हंड्रेड नंबर। तो आउट ऑफ हंड्रेड में से आपको स्टूडेंट नंबर लेकर आने होंगे और यहाँ पे इसका जो क्रेडिट आपको दिया हुआ है that is the four credit आपको यहाँ पर दिया हुआ है। तो फोर क्रेडिट का मतलब क्या है कि यहाँ पे इसका इंपॉर्टेंस हमारा कुछ ज्यादा है। तो तीन प्लस एक चार लेक्चर मिला के हमारे यहाँ पे बैठ जाता है फोर क्रेडिट का। तो यहाँ पे इसका जो क्रेडिट हमको मिल रहा है वो फोर्थ हमको यहाँ पर मिल रहा है, ठीक है। इसके बाद हम बात करेंगे सेकंड सब्जेक्ट के बारे में। जो सेकंड सब्जेक्ट है आपका टेक्निकल कम्युनिकेशन या फिर हम कह सकते हैं यूनिवर्सल ह्यूमन वैल्यू, ठीक है। तो यहाँ पे दो सब्जेक्ट है, वो आपके कॉलेज के ऊपर डिपेंड करता है कि कौन सा आपका कॉलेज कौन सा है, दोनों में से कोई भी एक सब्जेक्ट को यहाँ पर चूज करता है, उसको सेलेक्ट करता है। या तो आपको टेक्निकल कम्युनिकेशन पढ़ना होगा या फिर आपको यहाँ पे ह्यूमन वैल्यू आपको पढ़ना होगा, ठीक है। जिसके कोड भी यहाँ पे अगर मैं बात करूं टेक्निकल कम्युनिकेशन की, तो टेक्निकल कम्युनिकेशन में B S four zero one आपको यहाँ पे टेक्निकल कम्युनिकेशन का कोड दिया हुआ है और V B E four zero one आपको यहाँ पर ह्यूमन वैल्यू का कोड दिया हुआ है, ठीक है। इसके साथ मैं बात करूंगा यहाँ पे हमारे जो सब्जेक्ट है वो स्टूडेंट यहाँ पे थ्योरी का सब्जेक्ट है और यहाँ पे स्टूडेंट इसका जो लेक्चर होंगे वो एक वीक में दो लेक्चर हमारे होने जा रहे हैं और इसका एक यहाँ पे ट्यूटोरियल होने वाला है। Internal marks same to same यहाँ पे आपको थर्टी नंबर का दिया जाएगा और एक्सटर्नल इसका स्टूडेंट पेपर होगा जो आपका सेवेंटी नंबर्स का आपका यहाँ पर होने वाला है। टोटल मिला के हंड्रेड नंबर आपको यहाँ पर बैठते हैं और क्रेडिट यहाँ पे आपको कितना मिलता है, तीन नंबर का यहाँ पे क्रेडिट मिलता है, ठीक है स्टूडेंट। इसी के साथ बात करेंगे नेक्स्ट सेमेस्टर के बारे में। तो नेक्स्ट सेमेस्टर में बात करें, सॉरी नेक्स्ट सब्जेक्ट के बारे में बात करेंगे तो नेक्स्ट सब्जेक्ट आपका यहां से स्टूडेंट स्टार्ट होता है आपका कोर आपके जो सब्जेक्ट हैं, ठीक है, आपके mechanical इंजीनियरिंग के जो आपके कोर सब्जेक्ट है वो यहाँ से स्टूडेंट स्टार्ट होने जा रहे हैं कि पैरा हमारा क्या है, अप्लाइड थर्मोडायनेमिक्स है, ठीक है। तो अप्लाइड थर्मोडायनेमिक्स का यहाँ पे कोड आप लोग देख पा रहे होंगे B M E four zero one. तो आपके यहाँ पे स्टूडेंट mechanical इंजीनियरिंग में जो भी कोड स्टार्ट हो रहे हैं वो बी एम ई से होने जा रहे हैं। तो स्टूडेंट ध्यान देना कि आपके जो mechanical इंजीनियरिंग के आपके कोर सब्जेक्ट हैं उनका जो कोड होगा वो बी एम ई से हमारा स्टार्ट होगा, ठीक है। तो थर्ड सेमेस्टर होता है थ्री जीरो वन से स्टार्ट होता है, फोर्थ होता है तो फोर जीरो वन से होगा, फिफ्थ सेमेस्टर होगा तो फाइव जीरो वन से होगा। तो ये आप एक, एक आपका नॉलेजेबल है, इसको आप ये स्टूडेंट ध्यान रख लेना, ठीक है। तो अप्लाइड थर्मोडायनेमिक्स आपका कोड है B M E four zero one, साथ के साथ ये आपका थ्योरी का सब्जेक्ट है और यहाँ पे आपका ये कोर ब्रांच का आपका सब्जेक्ट है, जिसका स्टूडेंट लेक्चर अगर मैं बात करूँ तो लेक्चर यहाँ पे तीन होने वाले हैं। उसी के साथ साथ यहाँ पे आपका ट्यूटोरियल की अगर मैं बात करूँ तो ट्यूटोरियल का यहाँ पे एक लेक्चर होने वाला है, जिसको मिला के हमको फोर क्रेडिट का यहाँ पे हमको सब्जेक्ट मिलने वाला है। इसका इंटरनल असेसमेंट भी आपको थर्टी नंबर का मिलने वाला है और आपका जो एक्सटर्नल एग्जाम होगा थ्योरी का वो भी आपका सेवेंटी नंबर का होगा, ठीक है। तो टोटल मिला के हंड्रेड नंबर हमको आपको यहाँ मिल जाते हैं। ये अभी जो स्टूडेंट सिलेबस आपको जो मिल रहा है या फिर कह सकते हैं कि इसके अकॉर्डिंग ये अभी अपडेटेड मिल रहा है। अगर मैं बात करूँगा पीछे ईयर्स में, जैसे मान लीजिए twenty one, twenty two, twenty three के अकॉर्डिंग आपके स्टूडेंट जो पेपर होता था वो स्टूडेंट टोटली आपका हंड्रेड नंबर का एक्सटर्नल पेपर होता था, इंटरनल नंबर आपको नहीं दिए जाते थे, ठीक है। तो अभी AKTU ने फिर कह सकते हैं यहाँ पे दोबारा सब स्टूडेंट उन्होंने अपडेट किया है, जिसके अकॉर्डिंग आपको थर्टी नंबर तो इंटरनल मार्क्स आपको मिलने वाले हैं और सेवेंटी नंबर आपको एक्सटर्नल पेपर में स्टूडेंट लेकर आने होंगे, ठीक है। उसी के साथ हम बात करेंगे नेक्स्ट सब्जेक्ट के बारे में। तो नेक्स्ट सब्जेक्ट आपको यहाँ पे पढ़ना है engineering mechanics and strength material, ठीक है। ये भी आपका स्टूडेंट कोर mechanical का सब्जेक्ट है, जिसका कोड यहाँ पे student B M E four zero two आपको दिया हुआ है। इसी के साथ आपका ये ट्यूटोरियल यहाँ पे आपका थ्योरी का सब्जेक्ट है और यहाँ पे तीन नंबर आपको, सॉरी तीन लेक्चर आपको यहाँ पे वन वीक में लेने होंगे और एक ट्यूटोरियल का आपको यहाँ पर मिलेगा और टोटल मिला के आपको फोर क्रेडिट यहाँ आपको मिल रहा है। साथ के साथ थर्टी नंबर आपके इंटरनल होंगे और सेवेंटी नंबर आपका एक्सटर्नल का एग्जाम होगा, ठीक है। तो सत्तर नंबर का आपका एक्सटर्नल एग्जाम होगा, टोटल मिला के हंड्रेड नंबर यहाँ पर आपको मिलते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे अगर आप मैं बात करूँ तो मैथ का और आपका थर्मोडायनेमिक्स, अप्लाइड थर्मोडायनेमिक्स और साथ के साथ इंजीनियरिंग और इंजीनियरिंग मैकेनिक्स, तो चार ये तीन जो सब्जेक्ट आपको दिए हुए हैं जिनका क्रेडिट यहाँ पे फोर दिया हुआ है, तो कहने का मतलब क्या है, इनका इंपॉर्टेंस यहाँ पे काफी ज्यादा है, ठीक है। तो यहाँ पे आपको अच्छी मेहनत करनी पड़ेगी और इसका जो ये तीनों ही सब्जेक्ट है वो काफी ज्यादा कह सकते हैं एक हार्डली वे में हमारे होते हैं जिन पे हमको ज्यादा मेहनत करनी पड़ेगी, ठीक है स्टूडेंट। साथ ही साथ बात करेंगे नेक्स्ट सब्जेक्ट के बारे में, तो नेक्स्ट सब्जेक्ट आपका है मैन्युफैक्चरिंग प्रोसेस, जिसका कोड आपको यहाँ पर B M E four zero three आपको दिया हुआ है। इसका अगर मैं बात करूँगा ये भी आपका थ्योरी का सब्जेक्ट है और बात करेंगे लेक्चर के, तो लेक्चर यहाँ पे आपको दो दिए रखे हैं, ठीक है। तो एक वीक में आपको दो लेक्चर यहाँ पे होने वाले हैं, एक इसका ट्यूटोरियल होने वाला है और टोटल मिला के आपको जो क्रेडिट यहाँ पे मिलता है वो आपको तीन नंबर, तीन का यहाँ पे क्रेडिट आपको मिलता है। इसी के साथ साथ यहाँ पे आपको तीस नंबर का इंटरनल दिया जाएगा और एक्सटर्नल पेपर आपको यहाँ पर सेवेंटी नंबर का होने वाला है। टोटल मिला के आपको हंड्रेड नंबर्स यहाँ पर दिए जाएँगे, ठीक है स्टूडेंट।
इसी के साथ बात करेंगे नेक्स्ट सब्जेक्ट के बारे में, तो नेक्स्ट आपका यहाँ पर है अप्लाइड थर्मोडायनेमिक्स की लैब है। तो यहाँ से आपके प्रैक्टिकल स्टार्ट हो जाते हैं, जिसका code B M E four five one है। जैसे कि आप लोग यहाँ पर देख पा रहे होंगे, यहाँ पे पी आपको दिखाया, तो पी का मतलब क्या है, यहाँ पे प्रैक्टिकल आपका है, ठीक, ठीक है। तो आपका अप्लाइड थर्मोडायनेमिक्स की लैब होगी जो आपका प्रैक्टिकल होगा। तो यहाँ पे आपको देख पा रहे होंगे, यहाँ पे लेक्चर इसका जीरो है, तो यहाँ पे इसका कोई लेक्चर नहीं होने वाला, इसका ट्यूटोरियल भी कोई नहीं होने वाला। साथ के साथ प्रैक्टिकल की मैं बात करूं तो प्रैक्टिकल यहां पर दो होने वाले हैं, तो एक वीक में आपके दो दिन यहां पे प्रैक्टिकल होंगे। और स्टूडेंट प्रैक्टिकल जो होते हैं वो हमारे दो घंटे का एक प्रैक्टिकल होता है। कहने का मतलब क्या होता है, एक दिन में दो घंटे का दो लेक्चर जो होते हैं, दो लेक्चर को मिला के हमारा एक प्रैक्टिकल हमारा होता है। तो उसके साथ हम कह सकते हैं कि एक वीक में चार घंटे आपको यहाँ पर पढ़ना है, ठीक है स्टूडेंट। तो यहाँ पे अप्लाइड थर्मोडायनेमिक्स की लैब है जो आपका यहाँ पे दो, दो वीक में दो बार आपका लेक्चर होने वाला है। साथ के साथ यहाँ पे इंटरनल मार्क्स आपको 50 नंबर यहाँ पर दिए जा रहे हैं। ध्यान देना कि यहाँ पे 50 नंबर्स का आपको इंटरनल दिया जा रहा है और 50 नंबर का आपको यहाँ पर स्टूडेंट एक्सटर्नल आपको नंबर देने वाला है, और टोटल मिला के आपको यहाँ पर 100 मिलने वाले हैं, जिसमें आपको कोई मेहनत करने की जरूरत ही नहीं है। 50 नंबर आपको एक कॉलेज वाले दे देंगे और 50 नंबर आपको जो एक्सटर्नल एग्जामिनर आता है वो अपने आप से देगा, और टोटल मिला के आपको यहाँ पर 100 नंबर्स आपको मिलते हैं। इसका क्रेडिट कितना है, वन का क्रेडिट है, ठीक है स्टूडेंट। इसी के साथ बात करेंगे नेक्स्ट सब्जेक्ट है हमारा यहाँ पर। अगर मैं नेक्स्ट सब्जेक्ट की बात करूंगा तो नेक्स्ट हमारा मैन्युफैक्चरिंग प्रोसेस लैब आपको दिया हुआ है, जो स्टूडेंट ये भी हमारा क्या है स्टूडेंट प्रैक्टिकल का सब्जेक्ट है, जिसका code B M E four five two यहाँ पर स्टूडेंट दिया हुआ है, ठीक है। इसी के साथ बात करेंगे यहाँ पे प्रैक्टिकल दो है, तो एक वीक में यहाँ पे दो आपके लेक्चर होने वाले हैं, दो प्रैक्टिकल हमारे होने वाले हैं, और यहाँ पे 50 नंबर का इंटरनल और 50 नंबर का आपको यहाँ पे एक्सटर्नल दिया हुआ है। टोटल मिला के 100 आपको बैठते हैं और क्रेडिट यहाँ पे आपको मिलता है एक नंबर, ठीक है। इसके साथ बात करेंगे नेक्स्ट आपके यहाँ पे स्टूडेंट प्रैक्टिकल है कंप्यूटर एडेड मशीन, जो सी ए एम या इसको सैम जो आपने देखा होगा जो आपका कैड का ड्राइंग का स्टूडेंट एग्जाम होता है, ठीक है, C M second drawing lab second है, जो स्टूडेंट इसका code B M E four five three है। और यहाँ पे स्टूडेंट ये भी हमारा वीक में दो हमारी लैब चलने वाली है, साथ के साथ 50 नंबर का इंटरनल दिया जाएगा और 50 नंबर का यहाँ पर स्टूडेंट आपको एक्सटर्नल नंबर दिए जाएंगे। टोटल मिला के 100 नंबर यहाँ पे आपको बैठते हैं और इसका भी क्रेडिट हमारा कितना बैठता है स्टूडेंट, एक का क्रेडिट यहाँ पे हमको बैठता है, ठीक है। इसी के साथ मैं बात करूंगा नेक्स्ट सब्जेक्ट के बारे में, तो नेक्स्ट सब्जेक्ट यहाँ पे आपको दिख रहा होगा कि पाइथन प्रोग्रामिंग या साइबर सिक्योरिटी। तो यहाँ पे स्टूडेंट दो सब्जेक्ट हैं जो उसमें आपको स्टूडेंट एक सब्जेक्ट चॉइस करके आपको पढ़ना है, या तो आपको पाइथन प्रोग्रामिंग आपको पढ़ना पड़ेगा या फिर आपको साइबर सिक्योरिटी यहाँ पे आपको पढ़ना पड़ेगा, जिसका कोड अगर मैं बात करूं पाइथन प्रोग्रामिंग का बीसीसी 402 आपका इसका कोड है, सब्जेक्ट कोड है। साइबर सिक्योरिटी का सब्जेक्ट कोड बीसीसी 401 आपको यहाँ पर दिया हुआ है, ठीक है। यहाँ पे देखेंगे, यहाँ पे देखेंगे एक तरीके से हमारा प्रैक्टिकली है, ठीक है, एक तरीके से हमारे प्रैक्टिकल मतलब जो हमारी लैब्स होती हैं कंप्यूटर्स की, तो वहां पे लैब्स के अकॉर्डिंग आपको यहाँ पर लेक्चर दिया जाएगा, ठीक है। तो प्रैक्टिकल के अकॉर्डिंग ये वाला सब्जेक्ट आपका होने वाला है। साथ के साथ यहाँ पे स्टूडेंट आप लोग देख पा रहे होंगे कि इसका जो लेक्चर चलने वाले हैं वीक में दो लेक्चर आपको यहाँ पर चलने वाले हैं, ठीक है।
तो यहाँ पे क्या है, ये हमारा प्रोग्रामिंग की लैब होती है। लैब का मतलब आप कंप्यूटर पे यहाँ पे प्रोग्रामिंग बनाएंगे, उसके अकॉर्डिंग वहाँ पे जो भी लैब के अकॉर्डिंग जो भी आपका वर्किंग होगा वो लैब के अंदर आप उस लेक्चर को लेने वाले हैं। तो यहाँ पे क्या है, जो आपके लेक्चर चलने वाले हैं ना वो कंप्यूटर की लैब में आपके लेक्चर चलने वाले हैं, ठीक है। तो इसलिए यहाँ पे आपको थ्योरी का जो कहने का मतलब आपको जो लेक्चर होंगे वो वीक में दो लेक्चर होने वाले हैं। साथ के साथ यहाँ पे कोई भी इसकी लैब नहीं होने वाली, लैब मतलब कंप्यूटर लैब में ही इसका लेक्चर चलने वाले हैं, ठीक है। तो यहाँ पे देखेंगे स्टूडेंट थर्टी नंबर आपको इंटरनल नंबर दिए जाएंगे। और दूसरी बात ध्यान देने वाली बात यह है कि सेवेंटी नंबर का आपका यहां पर पेपर होने वाला है, ठीक है। सेवेंटी नंबर का आपका यहां पर पेपर होने वाला है। तो दोनों मिला के आपको हंड्रेड नंबर आपको यहां पर मिलते हैं और इसका क्रेडिट दो नंबर का यहां पे आपको मिलता है। तो टोटल मिला के अगर मैं बात करूं तो फोर्थ सेमेस्टर में आपको सिक्स मतलब छह सब्जेक्ट आपको पढ़ने हैं जिसके आपको एक्सटर्नल एग्जाम देने हैं, ठीक है स्टूडेंट। तो छह सब्जेक्ट हैं और छह सब्जेक्ट को आपका एक्सटर्नल एग्जाम आपको यहां पर देने हैं, ठीक है। लास्ट में बात करेंगे नेक्स्ट सब्जेक्ट है आपका स्पोर्ट्स एंड योगा, ठीक है। स्पोर्ट्स एंड योगा या फिर हम कह सकते हैं एनएसएस सेकंड आपको यहाँ पे स्टूडेंट सब्जेक्ट है जिसका कोड VBE four five one या BV four five two यहाँ पर दिया हुआ है। साथ के साथ हमें बात करेंगे, ये भी एक हमारा प्रैक्टिकल का ही सब्जेक्ट है जिसके अकॉर्डिंग थ्योरी इसका नहीं है, मतलब कहने मतलब इसका कोई भी लेक्चर हमारा नहीं चलने वाला। लैब हमारी होगी जो वीक में तीन दिन हमारा इसका चलने वाला है। हंड्रेड नंबर आपको यहां पर इंटरनल दिए जा रहे हैं, hundred number, total of hundred number. तो इसका कोई भी एक्सटर्नल नहीं होने वाला है। टोटल हंड्रेड नंबर आपको इंटरनल के अकॉर्डिंग आपको दिए जाएंगे। तो यहाँ पे मेहनत करने की कोई आवश्यकता नहीं है, इंटरनल नंबर आपको हंड्रेड नंबर यहाँ पे मिल जाएंगे फ्री ऑफ कॉस्ट। और टोटल मिला के यहाँ पे इसका क्रेडिट जीरो नंबर का आता है जिसपे आपको मेहनत करने की कोई आवश्यकता नहीं है, ठीक है। तो यहाँ पे आपने देखा कि हमने इंटरनल मार्क्स आप लोग दिख पा रहे होंगे कि थर्टी थर्टी सभी सब्जेक्ट में हमको मिल रहे हैं, प्रैक्टिकल में फिफ्टी फिफ्टी हमको मिल रहे हैं, और लास्ट सब्जेक्ट जो आपका योगा है या स्पोर्ट्स है जिसका हंड्रेड मार्क्स आपको इंटरनल यहाँ पर मिल रहे हैं, ठीक है। इसी के अकॉर्डिंग आपका जो एक्सटर्नल एग्जाम होने वाले हो, होंगे, जो आपके कॉलेज में आप अपना एक्सटर्नल एग्जाम देते हो, थ्योरी के एग्जाम जो होते हैं वो आपके सत्तर नंबर के होने वाले हैं। पहले स्टूडेंट हंड्रेड नंबर के होते थे, लेकिन आप के टू ने अपडेट करके सेवेंटी नंबर्स का आपका कर दिया है। अभी अगर मैं बात करूं लास्ट सेमेस्टर आपने थर्ड पढ़ा होगा तो वो भी सेवेंटी नंबर का आपका पेपर आया होगा, ठीक है, क्योंकि इसी सेमेस्टर से ये स्टूडेंट अपडेट हुआ है, ओके, इसी सेशन से ये अपडेट हुआ है। अगर पीछे सेशन की मैं बात करूं 2021, 22 या 22, 23, वहां पे 100 नंबर का आपका स्टूडेंट पेपर होता था। इसी सेमेस्टर, इसी सेशन से 2023 और 2024 से AKTU ने आपका जो पेपर था वो 70 मार्क्स कर दिया, 30 नंबर आपको इंटरनल मिलने वाले हैं, ठीक है स्टूडेंट। तो इसी के अकॉर्डिंग हमने देखेंगे और हमारी जो भी क्लासेस होंगी वो इसी इफेक्टिव सिलेबस के अकॉर्डिंग हम अपनी क्लास को चलाएंगे। तो ये जो भी हमारे स्टूडेंट यहाँ पे कोर mechanical के जो सब्जेक्ट हैं, अगर मैं बात करूंगा यहाँ पर अप्लाइड थर्मोडायनेमिक्स के बारे में, या फिर हम बात करेंगे इंजीनियरिंग मैकेनिक्स के बारे में, और तीसरा सब्जेक्ट आपका मैन्युफैक्चरिंग प्रोसेस है जो यहाँ पे आपको कोर mechanical के सब्जेक्ट आपको मिलने वाले हैं, ठीक है। तो ये जो सब्जेक्ट होंगे वो हमारे student application JE classes Meerut पर यहाँ पे अवेलेबल होंगे, जिसमें स्टूडेंट हम तीनों सब्जेक्ट के रिकॉर्डेड लेक्चर आपको प्रोवाइड करेंगे। साथ के साथ यहाँ पे स्टूडेंट पीडीएफ नोट्स भी हम यहाँ पर स्टूडेंट आपको प्रोवाइड करेंगे, ठीक है। तो स्टूडेंट अगर आप हमारे यूट्यूब चैनल पर नए बने हो तो आप हमारे यूट्यूब चैनल jeclassesmeerut को ज्वाइन कर लीजिए कि हमारी जो भी स्टूडेंट क्लासेस होती हैं, लाइव क्लासेस वगैरह जो भी होती हैं, फिर हम कह सकते हैं लास्ट में हम वन शॉट वीडियो चलाते हैं या इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस की आपकी तैयारी कराते हैं, वो अपने यूट्यूब चैनल jeclassesmeerut पर कराते हैं। तो आप हमारे jeclassesmeerut चैनल को स्टूडेंट सब्सक्राइब कर लीजिए। साथ ही साथ आप हमारे एप्लीकेशन jeclassesmeerut को प्ले स्टोर पर जाकर इंस्टॉल कर लीजिए और वहां पे अपने आप कोर्स को परचेस कर सकते हैं। ठीक है स्टूडेंट, साथ ही साथ अगर आपको ज्यादा इंफॉर्मेशन लेनी है तो आप हमारे Telegram चैनल jeclassesmeerut को भी ज्वाइन कर लीजिए, क्योंकि वहां पे हमारा कौन सा शेड्यूल कब, मतलब कौन सी क्लास कब चलने वाली है या फिर aktu से रिलेटेड कौन सा नया इंफॉर्मेशन आपको आया है, वो सब इंफॉर्मेशन आप, आप हमारे टेलीग्राम चैनल jeclassesmeerut पर ले सकते हैं। ठीक है, तो साथ के साथ अगर आपको ज्यादा जानकारी लेनी है तो आप हमारे फोन नंबर 8650959595 पर कॉल करके कोई भी जानकारी लेनी हो तो कोई भी जानकारी लेनी हो तो कॉल करके आप हमसे मांग सकते हैं। ठीक है स्टूडेंट, तो अभी मैंने अभी एक क्लास में डिस्क्राइब किया अपने इफेक्टिव सिलेबस के बारे में कि फोर्थ सेमेस्टर में कौन-कौन से सब्जेक्ट हमको पढ़ने हैं, और इसी के अकॉर्डिंग तीन सब्जेक्ट हमारे यहाँ पर कोर mechanical के सब्जेक्ट हैं, अप्लाइड थर्मोडायनेमिक्स, इंजीनियरिंग मैकेनिक्स और मैन्युफैक्चरिंग प्रोसेस। ये तीनों सब्जेक्ट स्टूडेंट मैं पढ़ाने वाला हूं और साथ के साथ यहाँ पे अपने सेमेस्टर को स्टार्ट करते हैं। तो स्टूडेंट ये वीडियो अपने फ्रेंड्स को ज्यादा से ज्यादा शेयर करना ताकि सभी स्टूडेंट को पता चल जाए कि फोर्थ सेमेस्टर में हमको कौन-कौन से सब्जेक्ट पढ़ने वाले हैं और उनके सब्जेक्ट कोड हमारे कौन से हैं और कितने नंबर का स्टूडेंट पेपर हमारा आएगा। ठीक है स्टूडेंट, तो आई होप आप सभी स्टूडेंट क्लास में ज्वाइन होना। ठीक है, तो आज की क्लास को यहीं पर एंड करता हूं, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में जिसमें स्टूडेंट हम अपने सब्जेक्ट को लेकर चलेंगे। Thank you, all the best.